नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल sdm jyoti maurya आखिर आदेश के जांचों से क्यों भाग रही हैं, क्यों सवालों से डर रही हैं? alok maurya से मिलने से उन्हें परेशानी क्या है? एक पति जो अपने खून पसीने की कमाई से उन्हें एसडीएम बनाया, उन्हें, अ, तर-, उनकी कामयाबी के लिए, उनके तरक्की के लिए दिन रात एक कर दिया, उन्हें आखिर इन चीज़ों से दिक्कत क्या है? उन्हें जांच पड़ताल से दिक्कत क्या है? वो क्यों भाग रही हैं? ये सवाल दरअसल जो है वो alok maurya के हैं कि कहीं गायब होती नजर आ रही हैं, छुपती नजर आ रही हैं, वो सामने नहीं आ रही हैं। जब उन्हें बुलाया जा रहा है OFFICE में तब भी वो नहीं जा रही हैं पूछताछ के लिए। अब अगर ऐसा है तो फिर इसका मतलब कुछ दाल में काला है, और ऐसा नहीं है तो फिर इसका मतलब alok maurya क्या गलत कर रहे हैं। देखिए दरअसल जिस तरीके से, उम, अब ये समझिए कि sdm maurya बुरी तरीके से फंसी कब, वो तब जब उनको खिलाफ था, हालांकि पूरे हिंदुस्तान का समर्थन था, महिलाओं से जुड़ा मामला था, लेकिन sdm maurya के जब से कॉल रिकॉर्डिंग हम सबके सामने आए, जिस तरीके से उनके चैट रि-, अ, सामने आए, जिस तरीके से मनीष दुबे से वो बात करती नजर आई, इससे समझ में आ गया कि alok maurya के को लेकर कितनी नफरत वो दिलों में, अ, दबोच कर रखी है। और यही वजह है कि alok maurya वापस आते हैं, मीडिया, मीडिया कर्मी से बात करते हैं और अपने दर्द को बयां करते हैं और बताते हैं कि मेरे साथ कितना धोखा और तकलीफ हुआ है, मेरे साथ कितनी परेशानी हुई है। इसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगा लीजिए। बिल्कुल ये कहना ठीक नहीं है। अब सवाल ये है कि जांच के आदेश दिए, अब जांच के आदेश दिए हैं तो जांच कराने से दिक्कत क्या है, जांच कराने से भाग क्यों रही हैं? कहा जा रहा है दर्शकों कि, अ, दरअसल बहुत सारे पैसों का खेल हो सकता है, घोटाला हो सकता है, एक से बढ़कर एक आरोप भी लग रहे हैं, पारिवारिक मामला तक पहुंच गया है, alok maurya के भी तमाम रिलेशन परिवार पे भी एफआईआर दर्ज कर गए हैं। तो सबसे बड़ा सवाल है कि एक दूसरे पे जांच के आदेश हैं, आरोप हो रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, इल्ज़ाम पे इल्ज़ाम है, लेकिन ना तो मनीष दुबे, ना alok maurya और ना ही sdm jyoti maurya को अब तक गिरफ्तार किया गया। आखिर क्यों, ये सवाल मैं पूछना चाह रहा हूं। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे NEXT9NEWS। नमस्कार।